असलाम अलेकुम वीवर्स मैं खॉजा फैस गलोब शेट एंड बिल्डर स्क्रीम लाजन के प्रेटफर्म से आज आप के लिए एक नई वीडियो के साथ आज आज की जो मेरी वीवर्स वीडियो है वह एक ऐसे एक ऐसी हाइट में है जो के इसके पांच जो फ्लोर है वो उनका जो ग्रेस ट्रक्टर है वह पास उसका काम शाट हो नवर्स हैं के पांच लोर के जो लेंटर्स हैं वो कुमिलीट हो चुके मैं तो सबसे पहले मैं आप से इस प्रोजर की लोकेशन आजासे के आप देख रहे हैं स्क्रीन पर यह इसकी लोकेशन जहां बहुत आइडियल है यह 100-foot में बुलेवाड का रोड है और साथ यह आप राउंड बाउट जो है वो देख रहे हैं और विवर्स इस राउंड बाउट से बिल्कुल साथ वाकिंग डिस्टंस पर आपको यह हाइड जो हो मिलती है तो विवर्स जैसे कि आप देख भी रहे हैं कि इसके फिप्ट रूम हैं तो आपको यह एक लिविंग एरिया नजर आ रहा है और इस लिविंग एरिया के बिल्कुल सामने आपको 100-foot मेंड वर्वाड मिल रही है और इसका आपको विव मिल रहा है और साथ ही आपको कीचन है यह आप देख सकते हैं और इसके लावा आप जैसे ही राइट सेट पर जाते हैं तो आपको जो बैर्डूम में वह मिलता है यह भी िस्टिंग रजिदैंशल है और साथ इसारी आपको बहां जैसे हुआ ईयरिया और वी पडिसेगली आपको ऐसा कि तो ईसमें ऐसार नहीं है कि आपको आपको इपार्टमे आपको व्यु भी नहीं है भी आपको आपको व्यु भी अच्छा मिल रहा है यह जो इस रीनिडंश बन्ती चैनल तो इसमें ऐसा नहीं है कि यह में के साथ बिantic होगा और आ साथ देख रहे हैं कि यह किशन के साथ विल्कुल आपको यह वार्ड ऑला एरिया और ऑला एरिया जुत यह आप में आपको रूफटॉप पर लेकर चलता हूँ जैसे कि आप रूफटॉप पर हम आगे हैं आप देख रहे हैं कि आपको वाकिंग डिस्टंस में मजड़ी जो इंडर कंस्ट्रेक्शन है वो नज़र आ रही है आपको यहां पे घरों का जुरुमन नज़र आ रहा है और साथ पेसी आपको पार्क भी जो हो भी नज़र आ रहा रहा है तो यह बहुत तेजी से ही ऐरिया डवल्प हो रहा है तो इस एरिये में यह जो प्रॉजक्ट है जिसका मैंने आपको बता है कि फिफ्फ फ्लोर का जो लैंटर है वो भी डाल गया हुए आप इसका जो प्रेस्टर वाला जो काम है और फिंशिंग वाला काम है वो स्टार्ट होने जा रहा है तो यहां पर बेसिकली आपको सारा ओवर्डी मिस्टी करवाए गया है ताकि आपको इस प्रोजेट का पता चल सके अगर आप ओमारे और सीज क्लाइंट हैं तो आपको यहां पर आने की विजुरत न सब्सक्राइब करें बुकिंग के लिए स्क्रीम पर दिए गरें पर मुझसे राफ्ता करें जल्द आप से नहीं वीडियो में आप हाज की सर्माया कारी कल का मुनाफ़ा